हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे अपने bathroom ka makeover. चलिए देखते हैं अपने bathroom ka makeover कर रही हूँ मैं। तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए ये है हमारा bathroom और टाइल्स पर आप देख रहे हैं कि कितने ये दाग लगे हुए हैं और ऐसा संभव नहीं हो पाता है कि हम सभी लोग डेली ही इसको क्लीन कर पाएँ। देखिए ये कितने दाग धब्बे हो रहे हैं, पानी के छींटे और वैसे भी गंदगी हो ही जाती है bathroom में। देखिए ये कितने ब्लैक स्पॉट आप देख पा रहे हैं। तो इसको क्लीन करने के लिए, इसको साफ़ करने के लिए मैं एक solution का यूज़ करूँगी और वो आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। बहुत ही इफ़ेक्टिव solution है। वैसे तो हम हार्पिक से भी इसको क्लीन कर सकते हैं, लेकिन मैं बनाऊंगी एक solution. और ये लिया है मैंने scrubber, इसके सहायता से, इसकी हेल्प से मैं इसको क्लीन करूँगी। तो सबसे पहले हम लेंगे एक गिलास गर्म पानी और इसके बाद लेंगे सोडा, एक चम्मच डालेंगे सोडा। और लिया है मैंने white vinegar. ये अच्छे से हमारी जो गंदगी है उसको क्लीन करता है, साफ़ करता है। तो आप दो तीन ढक्कन आप ये ले सकते हैं विनेगर। देखिए इसका एक रिएक्शन हो रहा है और ये हमने डाल लिया है। इसके बाद अब हम डालेंगे नमक। नमक भी खारा तो होता ही है, तो इस चक्कर में हमारी ये जो गंदगी होती है इसको भी अच्छे से क्लीन करता है। अब लेंगे हम नींबू। आप नींबू डाल भी सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। मेरे पास तो था तो मैंने डाल दिया है और नींबू का टुकड़ा मैंने इसी में डाल दिया है। इसके बाद हम जो भी surf आप यूज़ करते हो, एक चम्मच surf लेंगे, दो चम्मच आप surf ले लीजिए और वो भी इस solution में डाल दीजिए। देखिए लगभग ये दो चम्मच surf होगा, तो ये इसमें डाल देंगे और इसके बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये वाइट वाइट सा और बड़ा झाग सा हो जाता है इसमें। देखिए आप देख रहे हैं कितना वाइट वाइट सा हो गया है। अब हम अपने scrubber को इसमें भिगो देंगे और अच्छे से अपनी टाइल को साफ़ करेंगे, अच्छे से अपनी टाइल पर अप्लाई करेंगे इसको। तो आप देखिए ये जो टाइल पर मैं जहाँ भी लगाऊंगी जो गंदगी है वो एकदम कितनी क्लीन होती चली जाएगी। आप पहले इसको अप्लाई कर दीजिए और लगभग पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए।
देखिए पहले आप ये देखिए कितना गंदा हो रही है ये टाइल और जैसे ही आप इसको लगाएँगे ये एकदम साफ़ हो जाएँगी, क्लीन हो जाएँगी। आप इसका इसका यूज जो फर्श है bathroom का उसमें भी कर सकते हैं और ये जो दराजें हैं क्लीन बिल्कुल एकदम क्लीन हो जाएँगी, साफ़ हो जाएँगी टाइल के जो बीच में जगह है। और अब देखिए मैंने ये पाँच मिनट रखने के बाद इसको क्लीन किया तो आप देख रहे हैं जो मैंने पानी डाला है तो कितना गंदा पानी निकल रहा है, कितनी गंदगी थी इन टाइलों पर और ये एकदम अब चमक गई हैं, साफ़ हो गई हैं। आप इस solution को एक बार ट्राई करिए और ज़रूर बताइए कमेंट करके कि ये आपको कैसा लगा। देखिए ये मैं इसको अब रब कर रही हूँ और बिल्कुल कोई गंदगी नहीं है। इसके साथ ही जो वॉल पर ब्लैक ब्लैक था उसको कवर करने के लिए मैंने ये किया है वॉलपेपर का यूज़। तो ये वॉलपेपर मेरे पास दीपावली पर मैंने ऑर्डर किया था और ये देखिए लगभग आधा बचा हुआ है, इसका यूज़ मैं करूँगी यहाँ। तो ये वॉलपेपर कुछ गर्मियों के मौसम के अकॉर्डिंग भी था। मैंने यहाँ एक साइड वॉल पर, क्योंकि इधर साइड ही हमारे ज़्यादा छींटे वगैरह आती हैं, पानी ज़्यादा गिरता है, तो मैंने इस साइड ही इसका यूज़ किया है। अगर आपके पास अवेलेबल है और आप चाहें तो आप इसके चारों तरफ भी यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही ये कॉफ़ी मग है, इसका मैंने यूज किया है। ग्रीनरी देने के लिए अपने bathroom में थोड़ा सा मैंने ये सब किया है। और देखिए मेरी ये जो टाइल है, किचन है, वो सॉरी bathroom है, वो एकदम क्लीन हो गई हैं, एकदम चमक गई हैं। देखिए कितनी साफ़ सुथरी हो गई हैं ये। और इसके साथ ही मैंने इसी solution से ये जो टैप थे वो भी सारे साफ़ कर दिए हैं, क्लीन कर दिए हैं। और आप इस solution से अपने मग, बाल्टी जो भी हैं, आप किचन की टाइल भी इससे क्लियरली साफ़ कर सकते हैं। और देख रहे हैं आप कि कितना एकदम साफ़ हो गया है ये। इतनी मुझे भी उम्मीद नहीं थी कि ये solution इतना काम करेगा और वाकई बहुत ही चमक गया है। मेरे पास जो एक करवा चौथ का करवा पड़ा था उसमें मैंने सिगोनियम का प्लांट लगा दिया है और विंडो पर रख दिया है, जिससे कि जो हमारे विंडो से हवा आए वो एकदम साफ़ सुथरी छनकर आए। और ग्रीनरी का तो आप देख ही रहे हैं कि कितना अच्छा लगता है। तो ये प्लांट मैंने यहाँ रख दिया है विंडो पर और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। चार चाँद लगा दिए इसने हमारे bathroom पर। तो comment कीजिए आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.